दोस्तों, इंडिया में Frequency 50Hz होने का पूरा क्रेडिट ब्रिटिश लोगों को जाता है। दोस्तों, यूएसए में निकोला टेस्ला ने ईयर 1887 में 3 फेज 60 हर्ट्ज़ 240 वोल्ट एसी करंट का इन्वेंशन किया था। दोस्तों, निकोला टेस्ला ने पाया कि 60 हर्ट्ज़ पर लैंप प्रॉपरली वर्क कर रहा है, इसीलिए यूएसए में 60 हर्ट्ज़ Frequency यूज़ की जाती है। अभी ब्रिटिश लोगों को यूएसए की कॉपी नहीं करनी थी, इसीलिए उन्होंने अपने लोगों को इस पे रिसर्च करने लगाया। रिसर्च करने के बाद ब्रिटिश इंजीनियर्स ने पाया कि अगर हम Frequency इंक्रीज़ करेंगे तो एडी करंट लॉस और हिस्टोरिसिस लॉस बढ़ेगा, तो इसीलिए ब्रिटिशर्स ने 50 हर्ट्ज़ Frequency अपनाई और सारे इक्विपमेंट्स 50 हर्ट्ज़ पर काम करने वाले बने। पास्ट में ब्रिटिशर्स ने इंडिया के ऊपर राज किया था, तो इसीलिए इंडिया में Frequency 50 Hz. Please subscribe.